Hello dear children, a very good morning to all of you. I hope you all are fit and fine at your home. So now today it's story time और आज हम लोग एक नई कहानी सुनने वाले हैं। हमारी कहानी का नाम है little red riding hood. So चलिए शुरू करते हैं। एक बार की बात है, एक गांव में एक सुंदर सी प्यारी सी लड़की रहती थी जो हमेशा जब भी बाहर जाती थी तब रेड हुड पहनती थी। तो सब उसे लिटिल रेड राइडिंग हुड के नाम से बुलाने लगे थे। एक दिन खबर आती है कि उसकी दादी जो जंगल के उस पार रहती है, उनकी तबीयत खराब हो गई है। ये सुनते ही लिटिल रेड की माँ ने कहा कि बेटा, आपको आपकी दादी से मिलने जाना चाहिए। और इसी साथ उन्होंने कुछ दवाइयाँ और कुछ खाने पीने के सामान लिटिल रेड को दिए और कहा कि जंगल में सावधानी से जाना, किसी भी अनजान व्यक्ति से या जानवर से बात नहीं करना और इधर-उधर घूमने नहीं जाना। और जब वो जंगल से गुजर रही थी, अचानक से उसके सामने एक भेड़िया आ गया और उससे पूछा, छोटी बच्ची तुम कहाँ जा रही हो? तो लिटिल रेड ने डरते हुए कहा कि मैं अपनी दादी के घर जा रही हूँ। तो फिर भेड़िया के दिमाग में एक आइडिया आया। उसने सोचा कि मैं इस छोटी सी बच्ची को खाऊं, इससे अच्छा है कि मैं इसके दादी के घर जाके इसकी दादी और इसको दोनों को साथ में खाऊं। और इतना सुनते ही वो दादी के घर दौड़ के भाग गया और दादी को एक बक्से के अंदर बंद करके दादी का कुछ सामान पहन के वहाँ दादी के बिस्तर पे लेट गया। जब लिटिल रेड पहुंची तो उसने देखा कि दादी कुछ अलग-अलग क्यों दिख रही है। दादी के इतनी बड़ी-बड़ी आंखें लग रही है, दादी के दांत भी बड़े लग रहे हैं। क्या बात है, दादी की तबीयत खराब होगी तो दादी ऐसी दिख रही है क्या? कि उसको ऐसा लगा कि दादी अजीब क्यों लग रही है। और उसने कहा, दादी दादी आपकी आंखें इतनी बड़ी क्यों लग रही है? तो दादी ने कहा, बेटा मैं तुमको अच्छे से देखना चाहती हूँ, इसलिए मेरी आंखें बड़ी लग रही है। और दादी दादी आपके दांत? तो इतने में ही भेड़िया उठा और बोला कि मैं तुमको खाना चाहता हूँ, इसीलिए मेरे दांत बड़े हैं। उतने में लिटिल रेड चिल्ला उठी और पास गुजरते हुए एक लकड़हारे ने उसकी आवाज़ सुन ली और वो तुरंत दौड़ा आया लिटिल रेड की मदद करने के लिए और उसने भेड़िए को बहुत अच्छे से सबक सिखाया और दादी को भी बक्से से आज़ाद किया। तो बच्चों, इससे हमें क्या सीख मिली? हमें ये मिला कि हमें रास्ते में किसी भी अनजान से हम कहाँ जा रहे हैं और क्या करने वाले हैं नहीं बताना चाहिए। ठीक है बच्चों, I hope आपको मज़ा आया। Thank you so much. Have a nice day. Goodbye.